नमस्कार, आज हम यहाँ पर रक्त अल्पता या एनिमिया रोग के निवारण के लिए अईर्वेदिक और घरेलू चिकित्षा पद्धित के विचे में थोड़ी सी चर्चा करें रक्त अल्पता जैसे रोग होने के कारण, कमजोरी, चक्कर आना, जैसे लक्षन आने लगते हैं इसके लिए हम क्या न उपाय करते होंगे, लेकिन क्या कभी हमने सोचा कि अईर्वेदिक के माध्यम से भी रक्त अल्पता की विमारी को ठीक किया जा सकते हैं तो मित्रों यहाँ पर हम कुछ प्रयोगों के विशह में चर्चा करते हैं अंगूर एक ऐसी दवा है जिसका प्रयोग करने से रक्त अल्पता जैसे विमारी से मुक्ति पाई जा सकते हैं दूसरे प्रयोग में यदि हम पालक का उप्योग करें यदि पालक की हम सब्ची बनाकर खाएं बाजी बनाकर खाएं या सूब बनाकर पीएं तो रक्त अल्पता जैसे विमारी से हम मुक्ति पाई सकते हैं मित्रो अनार के रस अनार के रस में वड़ी सक्ती होती है रक्त बनाने की च्छमता है अनार के रस बीतर पाई जाती हैं जिन लोगों को एणिमिया या रक्त अल्पता की विमारी है वे यदि अनार का रस्पी है तो उनके लिए लावकारी होगा तो यह थी छोटे छोटे उपाय लेकिन किसी भी उपाय करने से पहले नाड़ी वैदी से परामत अवस्यले अपने जीवन चरिया में बदलाव लाए और प्रति दिन योग का अभ्यास करें और अपने जीवन को सुख में बनाने के लिए जितने अच्छे कर्म कर सकते हैं उतने करते हैं आज की चर्चा यहीं पर समाब नमस्कार हरियो